वीवर सालों बाद वो टाइटन ज़िंदा हो गया था जिसने सभी गॉड्स को बनाया था, पर अब वो पता नहीं क्यों उन गॉड्स को मारना स्टार्ट कर देता है। कुछ स्टूडेंट जो जादुई ट्रेनिंग स्कूल में होते हैं, वो एक जर्नी पर निकलते हैं जिसमें उन्हें बहुत ही खतरनाक क्रिएचर्स और सी मॉन्स्टर्स का सामना करना पड़ेगा। तो क्या वो सब उस बड़े से टाइटन से बच पाएँगे जो उनसे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था? और हम सिर्फ़ देखेंगे नहीं, बल्कि स्टूडेंट्स की मदद करेंगे उन खतरनाक क्रिएचर्स को बीट करने के लिए। स्टोरी की शुरुआत एक जंगल से होती है, जहाँ पर कुछ बच्चे तेज़ी से भाग रहे होते हैं, क्योंकि उनके पीछे एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर पड़ गया था, जिसकी सिर्फ़ एक ही आँख थी। ये बच्चे हाफ़ ब्लड होते हैं, यानी कि आधा गॉड और आधा इंसान। उनमें से एक लड़की जिसका नाम टालिया होता है, वो अपने दोस्तों को बचाने के लिए उस बड़े से मॉन्स्टर को अपने तरफ़ अट्रैक्ट करती है। और फिर होना क्या था, वो मॉन्स्टर टालिया पर हमला करके उसे मार देता है। यहाँ पर पता चलता है कि टालिया तूफानों के देवता जूस की बेटी थी। टालिया जब मरने ही वाली होती है तो उसके फादर टालिया को बचाने के लिए उसे एक पेड़ में कन्वर्ट कर देते हैं और उस बड़े से पेड़ के चारों ओर एक इनविजिबल दीवार बन गई थी, जिसमें कि सिर्फ़ हाफ़ ब्लड ही आ सकते थे। और अब दस साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वो सारे बच्चे काफ़ी बड़े हो गए थे। इन तीनों का नाम पर्सी, एनाबेथ और ग्रूवर होता है। वहाँ के सारे लोग हाफ़ ब्लड होते हैं, जो कि उसी इनविजिबल दीवार के अंदर रहते थे और वो सब काफ़ी अच्छा फाइटर बनने के लिए ट्रेनिंग भी करते रहते हैं। तभी उन सभी के कैंप में एक लड़का आ जाता है, जिसकी सिर्फ़ एक ही आँख थी और वहाँ के टीचर्स उसे देखकर काफ़ी शौक हो गए थे, क्योंकि उस इनविजिबल दीवार के अंदर हाफ़ ब्लड्स के सिवा और कोई भी नहीं आ सकता था। यानी कि वो लड़का जो अपना नाम टाइसन बताता है, वो किसी न किसी गॉड का बेटा था। टाइसन बताता है कि वो पानी के देवता पोसाइडन का बेटा है। ये सुनने के बाद वहाँ पर पर्सी को बुलाया जाता है, क्योंकि वो भी पोसाइडन का ही बेटा था। और जब पर्सी अपने भाई टाइसन को देखता है तो वो तो पहली बार में ही काफ़ी शौक हो गया था, क्योंकि टाइसन की सिर्फ़ एक ही आँख थी और इस टाइप के मॉन्स्टर्स को यूक्रेन्स कहा जाता था, जो कि जंगलों में रहा करते थे। टाइसन पर्सी को बताता है कि वो जंगल में किसी बड़े से जानवर का पीछा करते करते यहाँ पर आ गया था। तभी एक लड़की जिसका नाम क्लैरिश होता है, वो टाइसन के चेहरे का मज़ाक उड़ाती है और उस पर काफ़ी हंस रही होती है। तभी टाइसन को सेंस होता है एक बहुत ही बड़े जानवर का। तभी अचानक वो पूरी जगह हिलने लगती है। जब वहाँ के सभी स्टूडेंट्स उस इनविजिबल दीवार के पास जाते हैं तो वो देखते हैं कि कोई दीवार को तोड़ने की कोशिश कर रहा था। उन सभी को लग रहा था कि कोई भी उस दीवार को तोड़ नहीं पाएगा, पर तभी वो इनविजिबल दीवार टूट जाती है और उसके अंदर से एक बहुत बड़ा रोबोटिक बुल आ जाता है, जो लगातार अपनी पावर्स का यूज़ करके उन लोगों पर हमला कर रहा था। वो रोबोटिक बुल वहाँ की सारी जगह को तबाह करने लग जाता है। तभी उस बुल के सामने क्लैरिस आ जाती है और वो बुल तो उस पर हमला ही करने वाला था। तभी वहाँ टाइसन आ जाता है और उस रोबोटिक बुल को पकड़कर क्लैरिस को बचा लेता है। पर अब तो वो रोबोटिक बुल एकदम से आउट ऑफ़ कंट्रोल हो गया था और जगह जगह घूमकर तबाही मचा रहा था। लेकिन अगर मैं उन स्टूडेंट्स की जगह पर होता तो मैं उस रोबोटिक बुल के ऊपर पानी गिरा देता, जिससे कि उसके सारे इंटरनल सिस्टम काम करना बंद कर देते और वो तो एकदम से डिस्ट्रॉय हो जाता। लेकिन शायद से उन स्टूडेंट्स को इतना सोचने का मौका नहीं मिल रहा था और अब वो बुल पर्सी को मारने के लिए उसके पीछे पड़ गया था। पर्सी तभी अपना एक पेन निकालता है और उस बुल के मुँह के अंदर फेंक देता है, जिससे कि वो छोटी सी पेन एक पावरफुल तलवार के अंदर कन्वर्ट हो जाती है।
और सीधा उस बुल के रोबोटिक हार्ट में जाकर लग जाती है, जिससे कि वो पूरी तरीके से ब्लास्ट हो गया था और वहाँ के सारे स्टूडेंट बाल बाल बचे थे। उन सभी का टीचर जब उस पेड़ के पास आता है, जिसके अंदर टालिया थी, वो पूरी तरीके से कमज़ोर पड़ गया था और इसी के वजह से वो इनविजिबल दीवार टूटने लगी थी। वहाँ के सारे लोग अब काफ़ी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि अब टालिया मर रही थी और अगर जल्दी कुछ नहीं किया गया तो वो इनविजिबल दीवार हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और फिर वो सब यहाँ पर सुरक्षित नहीं रह पाएँगे। तभी पर्सी के टीचर्स बताते हैं कि उसके लिए एक भविष्यवाणी हुई है। जब पर्सी उस जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर भविष्य बताने वाली बुढ़िया रहती थी और उसका नाम ओरेकल था, वो पर्सी को बताती है कि उसे भविष्य के बारे में जानने से पहले अतीत के बारे में जानना पड़ेगा। वो पर्सी को बताती है कि हज़ारों सालों पहले जब गॉड्स नहीं थे तो पूरी दुनिया पर टाइटन्स नाम के क्रिएचर्स राज करते थे और उन सभी के एक लीडर जिसका नाम क्रोनस था, वो पूरे यूनिवर्स में सबसे पावरफुल था। लेकिन वो इतना निर्दयी था कि वो अपने बनाए गए बच्चों को ही खा जाता था। लेकिन उसके तीन बच्चे जूस, पोसाइडन और हेटिस बच गए थे और उन तीनों ने मिलकर क्रोनस को चालाकी से खत्म कर दिया था और ज़मीन के गहराइयों के अंदर दफन कर दिया था। पर अब कई सालों बाद क्रोनस जाग जाएगा और ओलंपस के सारे देवताओं पर हमला कर देगा। लेकिन जूस, पोसाइडन और हेटिस के बच्चों में से कोई एक उस बड़े से क्रोनस को मारेगा। लेकिन ये चीज़ें क्रोनस को मार भी सकती थी और उसे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी बना सकती थी। यानी कि आने वाली लड़ाई में पूरी दुनिया बच जाएगी या फिर पूरी तरीके से तबाह हो जाएगी। वहाँ से जाने के बाद पर्सी अपने टीचर को ये सब बताता है और तभी पर्सी का टीचर उसे बताता है कि जूस, पोसाइडन और हेटिस के बच्चों में से कोई भी नहीं बचा है और अब सिर्फ़ पर्सी ही था जो कि पोसाइडन का बेटा था। यानी कि पर्सी ही वो लड़का है जो क्रोनस को रोकेगा। यहाँ दूसरी तरफ़ एनाबेथ को पता चलता है कि गोल्डन फ्लीट एक ऐसा धातु है जिससे कि वो टालिया को ठीक कर सकते हैं और टालिया के ठीक होने पर वो इनविजिबल दीवार वापस आ जाएगी। लेकिन उनका टीचर उन्हें बताता है कि आज तक जो कोई भी उस गोल्डन फ्लीट को लाने गया था, वो लौट कर ज़िंदा वापस नहीं आया है। उनका टीचर बताता है कि वो गोल्डन फ्लीट दूर कहीं मॉन्स्टर के समुद्र में है, जिन्हें इंसान बरमूडा ट्रायंगल कहते थे, और वहाँ तक पहुँचना तो खतरे से खाली नहीं था। इसीलिए उनका टीचर एनाबेथ और ग्रोवर को इस बात के लिए मना कर देता है। पर कुछ देर बाद वही टीचर अपने सारे स्टूडेंट्स के सामने उस गोल्डन फ्लीट के बारे में बताता है, जिससे कि वो टालिया को ठीक कर सकते थे। इनडायरेक्टली उस टीचर ने एनाबेथ का आइडिया चुरा लिया था और अब वो गोल्डन फ्लीट को जाकर ढूंढ कर लाने के लिए क्लैरिस को चुनता है, जो वहाँ के मुखिया की बेटी थी। क्लैरिस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है अपने जर्नी पर जाने के लिए, लेकिन पर्सी क्लैरिस को सावधान करता है कि उस गोल्डन फ्लीट के पीछे ल्यूक नाम का आदमी भी पड़ा है, जो कि सभी गॉड्स पर काबू करना चाहता था। लेकिन क्लैरिस पर्सी की बातों पर ध्यान ही नहीं देती और वहाँ से चले जाती है। लेकिन अब पर्सी इस तरीके से शांत नहीं बैठ सकता था तो वो एनाबेथ और ग्रूवी के साथ उस गोल्डन फ्लीट को ढूँढने के लिए अपनी जर्नी पर निकल पड़ता है।
उनके साथ में टाइसन भी आ जाता है और एनाबेथ एक सीटी मारकर वहाँ पर भूतों की कार बुलाती है, जिसमें वो सब बैठ जाते हैं और इतनी स्पीड से सफ़र तय करते हैं ना, जो उन लोगों ने अपने लाइफ में कभी की नहीं होगी। पर्सी और बाकी सब फ्लोरिडा आ जाते हैं। तभी अचानक वहाँ पर ल्यूक के आदमी आ जाते हैं और ग्रोवी को किडनैप करके लेके चले जाते हैं। पर्सी और बाकी सब काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए थे। तभी एनाबेथ बताती है कि उसे पता है कि वो ग्रोवी का लोकेशन कैसे पता कर सकते हैं। एनाबेथ और बाकी सब ल्यूक के फादर के यहाँ पर आ जाते हैं, जिससे कि वो ल्यूक का लोकेशन पूछते हैं। ल्यूक के फादर भी ल्यूक से काफ़ी ज़्यादा परेशान थे तो वो उन्हें ल्यूक का लोकेशन बता देते हैं और पर्सी को एक मैजिकल टेप देते हैं, जिससे कि अगर वो किसी पर भी लगाएगा तो वो चीज़ पूरी तरीके से गायब हो जाएगी। वो उसे एक स्प्रे देता है जो पर्सी और बाकी सभी की समुद्र में मदद करेगी। और इसके बाद पर्सी और उसके दोस्त निकल पड़ते हैं ल्यूक के लोकेशन पर। ल्यूक एक बोट पर होता है जो कि समुद्र के बीचों बीच थी और अब सवाल था कि वो सब वहाँ पर कैसे पहुँचेंगे। तभी टाइसन पानी में हाथ डालता है और अपने फादर पोसाइडन से हेल्प माँगता है। तभी अचानक पानी के अंदर से एक समुद्री घोड़ा निकल जाता है जो पर्सी और उसके दोस्तों को अपने ऊपर बैठा कर ल्यूक के बोट के यहाँ पर छोड़ देता है। पर्सी चुपके से वहाँ पर ल्यूक को देखता है, लेकिन तभी ल्यूक के आदमी पर्सी और बाकी सभी को पकड़ लेते हैं। ल्यूक के साथ तो और भी बहुत सारे क्रिएचर्स थे जो उसकी मदद करते थे और अब पर्सी और उसके दोस्तों को ल्यूक के सामने लेके आया जाता है। जब पर्सी ल्यूक से पूछता है कि वो गोल्डन फ्लीट के पीछे आखिर क्यों पड़ा है, तब ल्यूक कहता है कि उसे ये गोल्डन फ्लीट चाहिए ताकि वो क्रोनस को ज़िंदा कर सके, जो उस बड़े से बॉक्स के अंदर था, और वो क्रोनस की मदद से सभी देवताओं को खत्म कर देगा। इसके बाद ल्यूक ने उन सभी को कैद कर दिया था, लेकिन पर्सी के पास वो जादुई टेप थी जिससे कि वो पूरी तरह गायब हो जाती है और वो सब कैसे भी करके उस नाव से निकल जाते हैं। पर्सी और उसके दोस्त एक बोट लेकर बरमूडा ट्रायंगल में आ गए थे, जहाँ पर वो गोल्डन फ्लीट पाया जाता था। पर तभी पानी के अंदर बहुत सारी शार्क्स आ जाती हैं और पर्सी और बाकी सभी को पूरी तरीके से घेर लेती हैं। टाइसन और पर्सी अपनी वाटर की पावर का कुछ भी यूज़ ही नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि उस जगह पर कोई भी पावर काम नहीं करती। और बाद में जाकर उन्हें पता चलता है कि वो कोई शार्क नहीं थी, बल्कि एक बहुत बड़े मॉन्स्टर का मुँह था। और अब तो वो सब उस मॉन्स्टर के पेट में चले गए थे। बरमूडा ट्रायंगल में जो कोई भी चीज़ गायब होती थी, वो इस बड़े से मॉन्स्टर के मुँह में आ जाती थी। तभी पर्सी और उसके दोस्तों को पता चलता है कि उस मॉन्स्टर के पेट में क्लैरिस और उसकी पूरी टीम भी थी, जो कि गोल्डन फ्लीट ढूँढने के लिए आई थी। लेकिन अब वो सब काफ़ी खतरे में पड़ गए थे, क्योंकि वो मॉन्स्टर अपने पेट का खाना एक दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र कर रहा था। लेकिन उससे पहले वो अपने खाने को पूरी तरीके से चबा रहा था, और अगर उन लोगों ने जल्दी कुछ नहीं किया तो उनकी पूरी बोट एकदम से तबाह हो जाएगी। तो पर्सी उन सभी के साथ मिलकर मॉन्स्टर के पेट पर लगातार हमला करते रहता है, जिससे कि वो सब मॉन्स्टर का पेट फाड़ कर बाहर निकल जाते हैं। और अब वो लोग उस आइलैंड पर आ जाते हैं, जहाँ पर वो गोल्डन फ्लीट था। एक गुफा में आने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा क्रिएचर था, जिसने कि उनके दोस्त ग्रूवी को कैद किया था। ग्रूवी तो अपनी जान बचाने के लिए उन जैसा दिखने की कोशिश कर रहा था और तभी पर्सी उस मॉन्स्टर के कंधे पर वो गोल्डन फ्लीट दिखता है, जिसे कि वो चालाकी से उस मॉन्स्टर से ले लेता है। लेकिन उस बड़े से मॉन्स्टर ने उन्हें देख लिया था और वो उन्हें पकड़ने के लिए उनका पीछा करते रहता है। लेकिन पर्सी और उसके दोस्त कैसे भी करके गुफा से बाहर आ जाते हैं और वो मॉन्स्टर अंदर ही कैद हो जाता है। लेकिन खतरा अभी तक टला नहीं था। तभी वहाँ पर ल्यूक भी अपने आदमियों के साथ आ जाता है, जिसे कि पर्सी से वो गोल्डन फ्लीट चाहिए था। तभी ल्यूक पर्सी पर फायर कर देता है, लेकिन टाइसन के बीच में आने की वजह से वो गोली उसे लग जाती है और वो एक पहाड़ के ऊपर से नीचे गिर जाता है। ल्यूक ने पर्सी से वो गोल्डन फ्लीट ले लिया था और वो उसे बॉक्स पर रख देता है, जिसके अंदर क्रोनस की बॉडी थी। ल्यूक ने पर्सी और उसके दोस्तों को कैद कर दिया था और पर्सी ये सब का जिम्मेदार खुद को मान रहा था, क्योंकि उसकी वजह से ही ये सब हुआ। लेकिन ग्रोवी और एनाबेथ पर्सी को हिम्मत देते हैं और वो ल्यूक के कैद से आजाद होकर उन सभी पर हमला करना स्टार्ट कर देते हैं। पर्सी ल्यूक के साथ फाइट कर रहा होता है, लेकिन ल्यूक पर्सी को जैसे ही मारने जाता है तभी टाइसन पीछे से आकर ल्यूक को दूर ढकेल देता है और पर्सी को बचा लेता है। टाइसन पहाड़ से पानी में गिरने की वजह से बच गया था। वो दोनों भाई गले मिल रहे होते हैं, तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है, जिससे कि वो सब दूर जाकर गिर जाते हैं। गोल्डन फ्लीट की वजह से क्रोनस पूरी तरीके से जिंदा हो गया था और वो दिखने में काफी बड़ा और पावरफुल लग रहा था। ल्यूक जब क्रोनस के पास जाकर उसे बताता है कि उसी ने उसे जिंदा किया था, तब क्रोनस ल्यूक को पकड़कर एकदम से खा जाता है। क्रोनस तो ग्रोवर को भी अपने मुंह के अंदर डाल देता है और बाकी सभी पर हमला करता रहता है। तभी पर्सी नोटिस करता है कि उसकी तलवार चमकने लगी है और शायद से ये हो सकता है कि जो तलवार उसके फादर ने दी थी वो एक्टिवेट हो गई है, जिसका यूज करके पर्सी क्रोनस के पैर पर वार करता है, जिससे कि क्रोनस को काफी ज्यादा डैमेज हो रहा था। और तब जाकर पर्सी को रियलाइज होता है कि वो तलवार एक श्रापित तलवार थी, जिसका यूज करके क्रोनस को मारा जा सकता था। पर्सी तलवार लेकर क्रोनस के पास चला जाता है और उसकी बॉडी को तलवार की मदद से पूरा फाड़ देता है, जिससे कि क्रोनस पानी में कन्वर्ट हो गया था और वो वापस उसी बॉक्स के अंदर चला जाता है। ल्यूक और ग्रोवर भी आजाद हो जाते हैं। ल्यूक यहाँ पर उसी मॉन्स्टर के पास पहुंच गया था जहाँ से उन लोगों ने गोल्डन फ्लीट चुराया था और अब वो मॉन्स्टर ल्यूक को पकड़ लेता है। यहाँ दूसरी तरफ पर्सी के दोस्तों पर एक अजीब तरीके का मॉन्स्टर हमला कर देता है, जो कि ल्यूक के लिए काम करता था। उसने तो अपने डंक का यूज करके एनाबेथ को मार दिया था, पर तभी वहाँ क्लेरिस आकर उस मॉन्स्टर के डंक को काट देती है, जिससे कि वो मॉन्स्टर मर जाता है। और अब एनाबेथ पूरी तरीके से घायल हो गई थी, तो पर्सी उस गोल्डन फ्लीट को एनाबेथ के बॉडी के ऊपर रख देता है, जिससे कि एनाबेथ वापस जिंदा हो गई थी। और इसके बाद वो सब गोल्डन फ्लीट को लेकर अपनी बस्ती में आ जाते हैं। वो उस फ्लीट को टालिया के ऊपर रखते हैं, जिससे कि वो पूरी तरीके से ठीक हो जाती है और वहाँ का इनविजिबल वॉल वापस से बन जाता है। टालिया पूरी तरीके से जिंदा हो गई थी और वो अपने बचपन के दोस्तों को देखकर काफी खुश हो जाती है। यानी कि पर्सी और उसके दोस्त अपने मिशन में कामयाब हो जाते हैं और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी।